ATC to ATU के सारे वीडियो HC मेरोतरा बुक से डिड़क्शन के सारे कोश्चन मैंने सब कुछ करा रखा है अब डिड़क्शन के प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो आपको डिस्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा ठीक है इस वीडियो में हम HC मेरोतरा बुक से डिड़क्शन चेप्टर का शॉट निमेरिकल कोश्चन कोश्चन नमर फाइफ करने जा रहे है जो मिस्टर एक्स है उन्होंने क्या किया है हेल्थ इंशॉरेंस करा रखा है तो उसका प्रीमियम कटेगा कुछ तो जो खुद के हल्थ पे इन्होंने हल्थ इंशॉरेंस कराया है उसका प्रीमियम कटाया है प्रीवियस एर में एक लाख रुपे और जो अपने इस पाउज यानि हिज अपने वाइफ के लिए इन्होंने कराया है उसपे कट रहा है 15,000 रुपीस ठीक है आगे लिखा है he also paid a health insurance premium of rupees 55,000 on his father's health who is a senior citizen and not dependent on him मतलब की 55,000 रुपए का मतलब उन्होंने अपने father's के health पे भी health insurance करा रखा है और उसका premium कटा है पिछले साल 55,000 रुपए ठीक और वो senior citizen है और Mr. X पे dependent नहीं है आगे लिखा है the payments have not been made in cash अब देखो अभी मैं question पढ़ने से पहले अगर आपने मेरी सारी reduction वाली वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा कि जब भी जिसे life insurance premium की बात हो तो वो चला जाता है कहाँ पे? ATC में और जब भी health insurance premium की बात हो तो वो जाता है ATD में और देखो यहाँ वही पूचा है compute the amount of reduction under section ATD from his GTI मतलब कि कितना reduction ATD में आएगा कि उसको GTI में से less किया जाए ठीक ATD की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आपको description में भी link मिल जाएगी और आप ATD reduction के playlist में भी जाके देख सकते हो वहाँ से देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा ATD में दो condition होती है एक age less than 60 years की एक age less than एक age above 60 years की ठीक है तो जैसा कि देख रहे हो आप इनके जो पापा थे फादर थे उनके उपर तो बता दिया है कि वो senior citizen है ठीक है लेकिन ये जो Mr. X और उनकी wife है उनका नहीं बताया गया है कि वो senior citizen है की नहीं तो जब भी नहीं बताया गया है तो आप मानोगे कि वो senior citizen नहीं है पहला चीज़ तो सबसे पहले आप देखो जो ATD है उसमें दो अलग-अलग condition है एक खुद के लिए spouse के लिए और dependent children के लिए एक में और एक है for parents ठीक है तो सबसे पहले अभी आप parents का भूल जाओ सिर्फ देखो कि खुद का और जो wife का लिया है वो किसमें आएगा इसमें दूसरी चीज मैंने कहा कि जब भी question में नहीं बताया हो कि वो 60 years के हैं या 60 years के अबब हैं तो आप मानना कि वो 60 साल से कम के हैं तो यहां हम मानेंगे कि Mr. X और उनकी wife less than 60 years के हैं ठीक हैं तो आप देखो खुद पे spouse पे और dependent children पे साल का maximum 25,000 रुपए जो है premium आप ये deduction ले सकते हैं और इन्होंने अपने ही अकेले health का कितना premium कटवाया है एक लाक रुपए और spouse का 15,000 ये टोटल कितना हो गया एक लाक 15,000 और जबकि self spouse और dependent children का मिला के केवल 25,000 होना चाहिए तो ये तो सौझ में आगए आपको कि इस एक लाक 15,000 की जगा पे आप केवल 25,000 रुपए लिखोगे ठीक अब आते हैं father के health पे क्योंकि वो parents वाले में आ जाएंगे ठीक है अब आप मुझे बताओ वो parents जो हैं वो less than 60 years में आएंगे कि above 60 years में क्योंकि इस question में बता रखा है कि father senior citizen है तो वो यहाँ पे आएंगे ठीक above 60 years में तो यहाँ देखो parents का हैं यहाँ पे मतलब मम्मी और पापा का दोनों का मिलाक के जो premium है वो साल का 50,000 रुपए होना चाहिए और यहाँ पे पापा का इनके अकेले premium कितना कटा है 55,000 रुपए तो इसकी जगा पे आप केवल 50,000 रुपए qualify करोगे ठीक है मतलब यहाँ पे 25,000 और यहाँ 50 तो 25 और 50 एड करतोगे तो आपका answer आजएगा 75,000 ठीक है बाकी detail वीडियो के लिए आप यह ATTD वाली वीडियो देख लो यहाँ मैंने table के through भी समझाया है जैसे था कि खुद के और wife पे ले रखे थे यह तो नहीं बताए गया था कि वो 60 years से कम है ज़्यादा है तो हम मानेंगे वो 60 साल से कम है और यह देखा हमने कि 60 साल से कम के लिए self spouse or dependential रिन का था 25,000 रुपए ठीक तो यहां से हमको पता चल गया कि जो यह 1,15,000 था इसके जगा पे केवल 25,000 कौलिफाई होगा उसके पापा जो थे इंके senior citizen थे उनके पे 55 गया है तो हम देखेंगे 60 साल से अबब वाले कहा है यहां है उसमें parents जून रो तो parents का यह block है कितना है 50,000 तो 55 की जगा केवल 50 हम सुलिशन देखते हैं 5 का इसमें हमको निकालना है 80D का deduction तो आप लिखोगे यहां पे computation of deduction under section 80D तो आप इसको लिखो के पहले health insurance premium for self and spouse तो Mr. X ने खुद के उपर जो premium कटवाया है वो है एक लाख रुपए और जो wife का premium कटवाया है वो है 15,000 रुपए का तो यह कितना हो गया total एक लाख 15,000 ठीक है यहां लिखो गया maximum deduction allowed कितना होता है 25,000 रुपए क्योंकि यहां पे नहीं बताया गया है कि यह senior citizen है की नहीं तो हम मानेंगे कि Mr. X और उनकी wife non senior citizen है मतलब वो अभी senior citizen नहीं है तो केवल 25,000 रुपए तक qualify होता है तो आप यहां लिख दो बाहर 25,000 रुपए समझ में आ गया बात को अब उसके बाद था पापा के हैं तो 80D में दो condition थी एक था self, spouse and dependent children तो वो यहां पे हो गया एक था parents के लिए तो अब यहां लिखो health insurance premium for parents तो यहां पे माता पिता दोनों के लिए नहीं लिए गया है केवल father के लिए लिए गया तो आप लिको father ठेक है अब इनका भी पहले यहां पे amount लिको कितना है 55,000 रुपे और बता अच्छा देखो इस question ने बोला गया था कि वो not dependent on him उससे मतलब नहीं है dependent हो कि ना हो बस parents होने चाहिए ठेक है दूसरी चीज अगर यहां बोल देता या कुछ नहीं बोलता अगर लिखता कि यह senior citizen नहीं है तो इनका भी केवल 25,000 जाता माता पिता दोनों का मिला के ठेक बाकी question में बोल दिया गया है कि जो father है उनके वो senior citizen है तो senior citizen के case में maximum deduction जो allow होता है parents के लिए वो है 50,000 रुपए ठेक तो 55,000 की जगा बाहर लिखो गया आप कि अबल 50,000 रुपीज और कुछ है नहीं दोनों को add कर दो हो गया 75,000 यहां लिखो deduction under section 80D ठेक है आप